हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा शत शत प्रणाम। आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है katha sagar. और आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए मार्गशीर्ष मास में ganesh chaturthi व्रत पूजन विधि। तो चलिए जानते हैं कि इस मास में गणेश चतुर्थी का व्रत पूजन विधि किस तरीके से करना चाहिए। जो भी स्त्रियां गणेश चतुर्थी का व्रत कर रही हैं उन्हें इस तरीके से पूजन विधि करने से इसका लाभ अवश्य प्राप्त होता है। प्रातः काल उठकर नित्य कर्म से निवृत्त होकर शुद्ध होकर स्वच्छ वस्त्र धारण कर ले। श्री गणेश जी का पूजन पंचोपचार, धूप, दीप, नैवेद्य, अक्षत, फूल विधि से करे। इसके बाद हाथ में जल तथा दुर्वा लेकर मन ही मन श्री गणेश का ध्यान करते हुए व्रत का संकल्प करें। मम सर्वकर्म सिद्धय सिद्धि विनायक पूजन मह करिष्ये। अब कलश में जल भरकर उसमें थोड़ा गंगा जल मिलाए। कलश में दुर्वा, सिक्के, साबुत हल्दी रखे। उसके बाद लाल कपड़े से कलश का मुख बांध दे। कलश पर गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करे। पूरे दिन श्री गणेश जी के मंत्र का स्तवन करे। संध्या को दोबारा स्नान कर शुद्ध हो जाए। श्री गणेश जी के सामने सभी पूजन सामग्री के साथ बैठ जाए। विधि विधान से गणेश जी का पूजन करे। वस्त्र अर्पित करे। नैवेद्य के रूप में दस लड्डू अर्पित करे। चंद्रमा के उदय होने पर चंद्रमा की पूजा कर अर्घ अर्पण करे। उसके बाद गणेश चतुर्थी की कथा सुने अथवा सुनाए। जौ, चावल, चीनी, तिल व घी से हवन करे। तत्पश्चात गणेश जी की आरती करे। पांच लड्डू प्रसाद के रूप में बांट दे और शेष पांच अगले दिन ब्राह्मण को दान में दे। तो दोस्तों, इस तरीके से जो भी स्त्रियां गणेश चतुर्थी का व्रत करती हैं वह मार्गशीर्ष माह में इस तरीके से पूजन विधि करके इसका लाभ प्राप्त कर सकती है। इसी तरह मेरे चैनल पर बने रहिए मेरे साथ और भी पूजन विधि जानने के लिए आप सभी का धन्यवाद।